Chalo Bulawa Aaya Hai, माता ने बुलाया है।
नमस्कार, मैं गरिमा आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ नवरात्रा पर हमारी खास पेशकश में। दर्शकों, आज से नवरात्रा शुरू हो रहे हैं और जाहिर सी बात है आप सभी के मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि किस तरह से नवरात्रा की शुरुआत में पूजन किया जाए, माँ को खुश किया जाए, किस तरह से घट स्थापना की जाए। हमारे साथ मौजूद हैं पंडित पुरुषोत्तम गौड़। पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज से नवरात्रा शुरू हो रहे हैं, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि क्या विशेष महत्व है माता के नवरात्राओं का और आज घट स्थापना है तो किस तरह से पूजन किया जाए।
देखिए, यहाँ जो नवरात्रा है माँ भगवती के, ये बसंतीय नवरात्रा, सर्दीय नवरात्रा है और ये प्रातः सूर्योदय होने के साथ ही छः बज के इकतीस मिनट से चौगड़िया मुहूर्त भी और श्रेष्ठ मुहूर्त भी ये दस बज के तीस मिनट तक होता है। और इसमें जो मुहूर्त है ख़ास तौर पे छः इकतीस से सात बज के चौंतीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त होता है। इसके पश्चात अभिजीत मुहूर्त है जो दिन के बारह बज के बारह बज के नौ मिनट से और बारह बज के सत्तावन मिनट तक अभिजीत मुहूर्त रहेगा। ये घट स्थापना के लिए सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त है। बात करें घट स्थापना के दौरान किस प्रकार से माँ भगवती को प्रसन्न करने के लिए हमको प्रयास करने चाहिए और हमारे अपने यहाँ मंडल किस प्रकार से निर्माण करना चाहिए। मंडल निर्माण की बात करते हैं तो आप चौकी लीजिएगा, चौकी पर पानी से छींटे दे करके उस चौकी को पवित्र करिए और पवित्र करने के बाद चौकी पर लाल कपड़ा बिछाइए। लाल कपड़ा बिछाने के बाद माँ भगवती को वहाँ विराजमान करें। माँ भगवती को विराजमान करने के पश्चात उनको आप फूल माला आदि से जो है सृजित करें और चंदन आदि लगाएं। माँ भगवती के ठीक उल्टे हाथ पर, जिस आपको पूर्वाभिमुख बैठना है या फिर उत्तराभिमुख बैठना है, आसन लेकर के अवश्य यजमान को बैठना चाहिए। भगवान से जब प्रार्थना करते हैं उस वक्त हमारा मुंह जो है पूर्व में होना चाहिए या फिर उत्तर में होना चाहिए। उत्तर में मुंह करके बैठते हैं या पूर्व में मुंह करके बैठते हैं तो उल्टे हाथ पर पानी का कलश नीचे मिट्टी को रख करके उसमें जौ डाल करके और पानी से उसको गीला करके कलश को रखें। पूरा कलश मिट्टी का होना चाहिए, उसमें पानी भरे होना चाहिए, उसके कंठ पर एक कलावा होना चाहिए, साथ में कंठ के ऊपर पूर्ण पात्र रख करके श्रीफल या श्री नारियल, जो श्रीफल नारियल बोलते हैं, अशोक के पत्ते लगा करके और उसको फिर घट को स्थापना करते हैं। घट की स्थापना के पश्चात उस घट के सामने की तरफ दीपक का प्रज्वलित करना अवश्य अनिवार्य होता है। दीपक के साथ आपको अगरबत्ती लगानी होगी और राइट साइड में जहां हम सीधे हाथ की बात करें उधर गणेश जी को स्थापित करना चाहिए और उधर वहाँ आप अपना ये जो हवन कई घरों में लोकाचार शिष्टाचार के अनुसार जोत देखते हैं, तो जोत देखने के लिए जो है आँच लगा को जला करके प्रचंड करके और जोत के लिए प्रज्वलित करना चाहिए। जी
पंडित जी, आपने हमारे दर्शकों को बताया, इतनी सारी सामग्री के बारे में बताया, घट स्थापना के दिन इन इन चीज़ों की ज़रूरत होती है। ऐसी क्या विशेष कोई सामग्री है, कोई चीज़ है जिसका होना अनिवार्य है घट स्थापना में?
देखिए, आपने बहुत अच्छी बात कही है। हमारे सभी दर्शकों को हम बताना चाहेंगे कि माँ भगवती को प्रसन्न करने के लिए लाल फूल का आप प्रयोग करें। लाल फूल विभिन्न रूपों में जो माँ भगवती आपके समक्ष, वैसे तो दुर्गा देवी हिंदुओं की एक ही देवी शक्ति के रूप में है, लेकिन माँ शक्ति का ही तीन रूप में हमारी हिंदू परंपरा के अनुसार माना गया है। जिनको तीन प्रमुख रूप में देवी को देखा है वो है महालक्ष्मी, महाकाली और महासरस्वती। तो यहाँ जो शक्ति ब्रह्मा विष्णु और रुद्र क्रम से इनको जब हम पूजते हैं और इनका भाव करते हैं, इनके स्वरूप में ही नौ शक्तियाँ होती हैं। तो माँ भगवती को लाल फूल चढ़ाते हैं तो ये भारी आपकी मनोकामना यहाँ पूर्ण होने की संभावना रहती है और माँ भगवती प्रसन्न होती है। निश्चित रूप से माँ भगवती को लाल फूल चढ़ाना बहुत ही लाभप्रद रहता है। लेकिन आप चूँकि अलग-अलग उपासक अलग-अलग प्रकार की जो है साधना करते हैं, तो देखिए गरिमा जी, यहाँ हम बताना चाहेंगे कि हमारे जो श्रद्धालु भक्त और दर्शक जो हैं उनको हम बताना चाहेंगे कि राम उपासक राम जी को स्थापित करें, लेकिन राइट साइड में हनुमान जी को स्थापित करें, राइट साइड में हनुमान जी को स्थापित करें। और उसके बाद जो देवी उपासक हैं तो देवी का जो है तस्वीर जरूर वहाँ प्रतिष्ठापित करें। साथ में यहाँ कई लोग हनुमान उपासक हैं तो हनुमान जी को स्थापित करें, कई लोग भैरव उपासक हैं तो भैरव जी का ध्यान करें। और इन जो नव दुर्गा के प्रत्येक रूप में माँ शक्ति, माँ भगवती विराजमान है, उनके भाव का, उनके चित्रण का, उनके स्वरूप का मन में भाव को स्थापित करें। और भावे ही देवा विद्ये तस्मात् भावी कारणम, जो व्यक्ति प्रेम से, भाव से, श्रद्धा से, विश्वास से देवी और देवता का यहाँ प्रतिष्ठा करके, घट स्थापित करके पूजन अर्चन करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। हम यहाँ आपको बताना चाहेंगे गरिमा जी, ये सम्मत का नाम है दो हज़ार उनहत्तर, साके सालिवाइन उन्नीस सौ तैतीस चौंतीस है। विश्वावसु नाम का संवत्सर है और चैत्र मास के शुक्ल पक्ष से शुभारंभ हुआ है। चूँकि ये कन्या लगन में, ये संवत्सर कन्या लगन से शुरू हो रहा है और विश्वावसु जो संमत है इसका स्वामी राहु है।
ऐसी स्थिति में ये प्रजा में रोग भय व्याधि का व्याप्त करता है। मगर यहाँ सबसे श्रेष्ठ बात जो है कहने को यह है कि शुक्रवार के दिन देवी की आराध्य माँ भगवती का जो है वो दिन भी शुक्रवार होता है। और चूँकि इस बार नवरात्रि जो शुभारंभ हो रहे हैं वो शुक्रवार से शुभारंभ हो रहे हैं, तो शुक्रवार का दिन माँ भगवती की पूजा और माँ भगवती का ही दिन और फिर नवरात्रि की वृद्धि होना, ये तमाम बातें हमारे प्रदेश देश के लिए समृद्धिशाली होती हैं। जी।
इस बार पंडित जी नवरात्रा जो है एक बड़ा भी है, एक नवरात्रा की वृद्धि हुई है। किस तरह से शुभकारी, जैसे अभी आपने कहा कि नवरात्रा जो अगर बढ़ता है तो काफ़ी शुभ रहता है देश के लिए, हमारे राज्य के लिए काफ़ी शुभ फलदायी है। किस तरह से शुभदायी है ये?
हाँ, देखिए, हम यहाँ आपने बहुत अच्छा बात किया है कि जो नवरात्रि की वृद्धि होती है तो यहाँ विशेष रूप से कृषि प्रधान देश भारत को कहा है। तो कृषि प्रधान होने के साथ कृषि में जब लाभ होगा, कृषि अच्छी होगी तो निश्चित भारत की मजबूती होती है। कृषि प्रधान देश है ना, तो यहाँ इस बार वर्षा अच्छी होने की संभावना रहेगी और कृषि भी बहुत अच्छी होने की संभावना रहती है। लेकिन साथ में बात करें, चूँकि इस वर्ष का जो राजा है वो चंद्रमा है और मंत्री है वो भी चंद्रमा है, इसलिए थोड़ा धान्य तो बहुत अच्छा पैदावार का रहेगा, मगर धान्य के साथ में धान में कीड़े आदि लगने का ये जो है इस प्रकार का रोग आदि लगने का भय रहेगा। इसलिए ये जो नवरात्रा की वृद्धि हुई है ये देश और प्रदेश में समृद्धिशाली और भारत का गौरव ये पूरे विश्व में, पूरे संसार में अपना एक अपने आप में स्थापित हो। साथ में ये खास तौर पे युवा पीढ़ी के लिए जो हमारे युवा साथी हैं वो अपनी योग्यता क्षमता के आधार पर संसार में लोहा मनवा के रहेंगे और भारत के लोग खास तौर पे संपूर्ण भारत और पूरा हमारा राजस्थान प्रदेश के लोग युवा साथी इस बार अपनी योग्यता क्षमता शक्ति के आधार पर रोजगार में अग्रणी रहेंगे। साथ में जो चूंकि ये नवरात्रा की वृद्धि होना प्रदेश में समृद्धिशाली वो गौरव का जो है भाव पैदा करता है। यहाँ इतनी बात है कि माँ भगवती के प्रति श्रद्धा और विश्वास और निष्ठा से इस बार जो पूजन अर्चन करेंगे, निश्चित रूप से वो अपने भविष्य को, अपने परिवार को अमन चैन शांति व समृद्धि देंगे। जी।
पंडित जी, एक बात मैं ये जानना चाहूँगी कि नवरात्रा का घटने और बढ़ने का क्या क्रम होता है? क्यों तो घट नवरात्रा जो है उनमें बढ़ोतरी होती है, क्यों बढ़ते हैं और क्यों घटते हैं?
देखिए, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। हमारा आपको हम बताना चाहेंगे, हमारा भारतीय नववर्ष चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से शुभारंभ होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार भी जो है ये चैत्र मास के शुक्ल पक्ष को ही शुभारंभ होता है।
यहाँ जो घटने और बढ़ने की बात करते हैं तो सौर मंडल के जितने भी हमारे ग्रह हैं, इसके आधार पर तमाम कैलकुलेशंस और गणनाएँ होती हैं। और चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से जब भारत एक केवल मात्र ऐसा देश है जिसमें कि संपूर्ण भारत में या संपूर्ण विश्व में नए साल का नौ दिन तक लगातार देवी का पूजन अर्चन करके, देवताओं का पूजन अर्चन करके हम नए वर्ष का शुभारंभ करते हैं। तो ये क्रम जो है ये सौर मंडल के ग्रहों के आधार पर होता है, इसकी कालगणना कहते हैं। कालगणना के आधार पर जो तिथि बढ़ती है तो तिथि बढ़ना और घटना ये कैलकुलेशंस हैं, उसके आधार पे तिथि का घटना और बढ़ना, क्योंकि ये बैलेंस होना होता है ना, तीन सौ पैंसठ दिन में ही डिवाइड करेंगे, अब तीन सौ पैंसठ दिन के तीन सौ सत्तर नहीं कर सकते या तीन सौ साठ नहीं कर सकते। उस तीन सौ पैंसठ दिन में तिथि रात को सात बज के दस मिनट पे आज अमावस्या समाप्त हो रही है। तो अब अब देखिए कल पूर्णिमा जो प्रतिपदा है वो प्रतिपदा ऐसा तो नहीं कि बहुत जल्दी आ जाएगी, वो तो चौबीस घंटे के बाद ही तो आनी है। तो एक क्रम जो है वो आगे पीछे होता है, इसलिए ये इस बार जो है नवरात्रि की वृद्धि हुई है। ये काफ़ी शुभदायक है। और हम हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे कि ये जो नौ दिन का नवरात्रा है ये इस बार दस दिन में संपन्न होने जा रहे हैं। अलग-अलग दिन की अलग-अलग देवी है।
जो नवरात्रा है उसमें उपवास और व्रत का भी विशेष महत्व रहता है।
जी बिल्कुल, जी।
किस तरह से अ, क्या अ, इन उपवास के दिन कुछ लोग उठते बैठते नवरात्रा करते हैं, कुछ लोग नौ दिन पूरे नौ दिन नवरात्रा करते हैं, क्या विशेष महत्व रहता है उपवास का, व्रत का इन नौ दिन?
जी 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 जी। देखिए उपवास की बात करें, उपवास करने से हम तीस दिन भोजन करते हैं और उसमें से एक दिन उपवास करते हैं तो निश्चित हमारी जो एक वैज्ञानिक दृष्टि से या डॉक्टरों की दृष्टि से देखा जाए तो बॉडी के लिए हित में होता है। तो यहाँ जो उपवास की बात करते हैं, चूँकि देवी का पूजन अर्चन है, तो कई लोगों की ये अपनी अपनी मान्यताएं हैं, अपनी अपनी श्रद्धा और विश्वास है कि पहला दिन करते हैं और अंतिम दिन को व्रत रखते हैं। व्रत रखने से आत्माएं मजबूत होती हैं और भगवान के प्रति हमारी श्रद्धा और विश्वास में तरक्की होती है, उसमें एक दृढ़ता आती है। इसलिए व्रत तो मैं तो कहूँगा कि नौ दिन के नवरात्रा में, दस दिन के नवरात्रा में एक टाइम भोजन करना चाहिए। लेकिन पूजा अर्चन करने के साथ ही जब हम मन से, मन से, बुद्धि से पवित्र होंगे और एक शक्तिशाली बनना चाहते हैं तो उसके लिए उपवास रखा जाता है। अब बात करते हैं उपवास कैसे रखा जाए। उपवास के लिए देखिए गरिमा जी, उपवास में दो चीज़ें हैं। कई लोग तो फलाहार लेकर के उपवास करते हैं, कई लोग एक समय भोजन लेके करते हैं, कई लोग जो है पानी और एक तुलसी का पत्ता लेकर के जो है उपवास करते हैं। तो ये जो उपवास का जो तरीका है ये अपने अपने मन के ऊपर, अपने अपने विश्वास के ऊपर होता है। ख़ास तौर पर उपवास जो है पूरे हों तो ज़्यादा ठीक है, लेकिन जो लोग नहीं कर सकते हों, चूँकि व्यस्तता का दौर है, इस दौर में उठते बैठते करते हैं तब भी वो लाभप्रद होता है। कई लोग छठ के दिन ही जो है अपना उपवास करते हैं, बाकी दिन नहीं कर पाते, पहले दिन भूल जाते हैं तो छठ के दिन कर लेते हैं। तो भगवान तो भाव से प्रसन्न होते हैं ना, और भाव जब जिसकी श्रद्धा और विश्वास है तो निश्चित रूप से भगवान उसको लाभ देते हैं। लेकिन जो जितना करता है उतना ही पाता है। व्यक्ति, एक स्टूडेंट, एक, एक विद्यार्थी जितना विद्या को प्राप्ति के लिए प्रयत्न करेगा, जितना मेहनत करेगा, वो उतना ही तो प्राप्त कर पाएगा। तो उसी प्रकार से भगवान के लिए हम जितना त्याग करेंगे, जितना हम अपने उनके चरणों में लग करके मानवता का भाव को निभाएंगे, उतना ही फल की प्राप्ति होती है। तो ये गरिमा जी, ये व्यक्ति का विश्वास और श्रद्धा को मजबूत करता है, इसलिए करना अवश्य चाहिए। लेकिन इसमें कुछ नियम हैं, जैसे नौ दिन तक सेविंग नहीं करना, कटिंग नहीं कराना, और ख़ास तौर पे जो देवी के उपासक हैं उन्हें तो विशेष ही जो है, विशेष सावधानी रखनी होती है, जिसमें नीचे शयन करना और नीचे शयन करने के साथ ही बाहर नहीं ज़्यादा निकलना, क्योंकि बाहर निकलते हैं तो कीड़े चींटी या छोटे-छोटे जो जानवर होते हैं वो पैरों से मरते हैं, तो जीव हत्या होती है, तो नहीं जाते हैं। या फिर टीवी पे मूवीज़ देखना या कोई भी किसी प्रकार का क्रोध या इस प्रकार की जो चीज़ें आती हैं उनको नहीं देखना चाहिए। और ये नवरात्रि में केवल नव और रात्रि, यानी नौ दिन तक दिन में और रात्रि, रात में और दिन में चौबीस घंटे केवल केवल एक आराधना का भाव रहना चाहिए। ये प्रत्येक छः महीने में नवरात्रि आते हैं। वैसे तो चार नवरात्रि होते हैं, जिसमें ये छः महीने में जो नवरात्र आता है, जिसमें घर में हवन इत्यादि पूजन आदि हम करते हैं तो पूरे परिवार को एक ऊर्जा उष्मा मिलती है। जिस प्रकार से गाड़ी में हम पेट्रोल डालाते हैं तो गंतव्य स्थान पेट्रोल जितना होता है तब तक गाड़ी चलता है, उसके बाद गाड़ी बंद हो जाता है। ठीक हमारे परिवार रूपी गाड़ी को ये जो गृहस्थी में हम बैठे हैं, इसके लिए हम ये एक पूजा अर्चन करके, नवरात्रा में हवन आदि करके, पूजन अर्चन करके, उपवास करके हमारी गृहस्थ की गाड़ी में पेट्रोल डलवा रहे हैं, पुण्य रूपी पेट्रोल डलवा रहे हैं, और इससे उस प्रकार से ही हम चल पाते हैं। जी
तो जैसा कि भक्तों पंडित जी ने बताया कि अगर हम पूरे समर्पण और त्याग भाव के साथ माता का पूजन अर्चन करें तो हमारी हर मनोकामना पूरी होगी। यहाँ हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। हमारी इस नवरात्रा की खास पेशकश में अभी और भी बहुत कुछ है।
चल।